अस्सलाम वालेकुम, welcome to Nabisath kitchen and vlogs. तो आज हम चैनल पर देखने वाले हैं Bangalore style special chitranna recipe. तो हमने जल्द से जल्द कढ़ाई रख दिया है, कढ़ाई रख के ऑयल ऐड किया हुआ है और हम ऐड करेंगे वन टीस्पून फुल ऑफ ज़ीरा इसमें, और ज़ीरे को थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। झटपट बनाते हैं, बहुत टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी। और आप लोग रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और कमेंट्स में बताना कि मुझे रेसिपी कैसी लगी। अब मैं ऐड कर रही हूँ वन टेबलस्पून मस्टर्ड सीड्स यानी कि राई के दाने, और हम राई को जो है आ, कड़कने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम ऐड करेंगे मूंगफली। मैंने हाफ़ कप मूंगफली लिया है या फिर फिफ्टी ग्राम्स ऑफ मूंगफली, और इसको हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे ताकि इसमें थोड़ा सा क्रिस्पीनेस आ जाए। उसके बाद हम ऐड करेंगे हमारी नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स, तो मूंगफली यानी कि पीनट। और उसके बाद हम ऐड करेंगे मूंग की दाल। मूंग की दाल ऐड करके हम इसको भी रोस्ट करेंगे। फ्लेम को मीडियम रखना, कहीं मूंग की दाल हमारी जल ना जाए। और फिर इसके बाद हम इसको थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद हम ऐड करेंगे थोड़ा सा कड़ी पत्ता यानी कि करी लीव्स और थोड़ी सी लाल मिर्च। और मैंने वन ऑनियन को बारीक चॉप कर लिया है यानी कि प्याज, इसको भी हम ऐड करके अच्छे से हम फ्राई करेंगे। मीडियम साइज़ थ्री टोमेटोस मैंने बारीक चॉप कर लिया है, इसको भी हमने ऐड करके अच्छे से भूनेंगे। इसके बाद हम ऐड करेंगे कोरिएंडर लीव्स यानी कि हमारा हरा धनिया, और इसको भी हम भूनेंगे। नेक्स्ट हमने लिया है half tea half tablespoon salt और वन टी हाँ वन टीस्पून टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी, और half teaspoon red chilli powder यानी कि लाल मिर्च पाउडर। तो सब मसालों को हम अच्छे से भूनेंगे। इसके बाद इसको हम अच्छे से भूनेंगे ताकि हमारे टोमेटो जो है अच्छे से मैश हो जाए। मैंने एक साइड में एक लेमन साइज़ टैमरिन यानी कि इमली को भिगो के रख दिया था, इसका हम पल्प निकाल लेंगे। और ये जो मसाला हमारा रोस्ट हो रहा है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो टैमरिन का जूस हमने निकाला था, इमली का जूस, वो हम इसमें ऐड करेंगे। ऐड करके इसको भी हम अच्छे से मिक्स करके जो इमली का कच्चापन होता है इसको गाय तक हम इसको कुक करेंगे। तो मैं इसको हिलाते हुए फाइव टू टेन मिनट्स के लिए इसको कुक करती हूँ।
देखिए हमारी जो ग्रेवी है वो थोड़ी थिक हो रही है और सॉल्ट मुझे थोड़ा कम लगा तो मैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। और मैंने one side white rice cook किया था। अगर आपके पास नाइट में बना, बनाया हुआ, बचा हुआ राइस हो तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप गरम राइस को, राइस के साथ भी आप इसको बना सकते हो। बहुत टेस्टी रेसिपी झटपट से बन जाती है। स्पेशल चित्रान्ना रेसिपी है बेंगलुरु स्टाइल। तो हमारा, हमारी ग्रेवी जो है तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा वाइट राइस। ऐड करके हम अच्छे से मसालों को मिक्स कर देंगे। इस तरह से अच्छे से हम मिक्स करेंगे इसको ऊपर नीचे करते हुए करची से। तो वीडियो को स्किप मत कीजिए। तो देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब हम इसको छोड़ेंगे। फाइव मिनट हम इसको फुल फ्लेम पर कुक करेंगे ताकि जल्द से जल्द स्टीम चारों ओर फैले। तो फाइव मिनट मैंने फ्लेम को फास्ट रखा हुआ है, उसके बाद मैं फ्लेम को स्लो कर दूँगी। फ्लेम को स्लो करके अब मैं फिर से खाने को ऊपर नीचे कर रही हूँ। इसके बाद हम फिर से इसको दम के लिए छोड़ेंगे ताकि फुल राइस जो है अच्छे से गर्म हो जाए। तो देखिए हमारा स्पेशल चित्रान्ना ऑलमोस्ट रेडी है। तो चलिए हम इसको सर्व करते हैं। सो, देखिए हमारा Bangalore style special chitranna recipe बनकर तैयार है। रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करना और कमेंट्स में बताना कि रेसिपी कैसी लगी। So thank you so much for watching. इसके साथ मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा अचार यानी कि पिकल, और थोड़े से मैंने ली है शव मिक्सचर। तो देखिए तैयार है। आप लोग रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। Nabisath kitchen and vlogs को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़। Thank you so much for watching.